सभापती महोदय, जो आपने मुझे महिला आरक्षिन विद्यक 2023 पर बोलने का मुखा दिया, मैं आपके साथ साथ अपनी पार्टी बहुजन तमाज पार्टी की मुखिया बेन कुमारी मायवती जी का यह बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूं. सभापती महोदय, 19 सितंबर 2023 को इतिहास लिखा गया, और हम सभी लोगों को उस इतिहास का गवाब बनने का मौका मिला, जा हम लोग पुरानी संसद भवन से निकल कर नए संसद भवन में आने का गर्व महसूस हूँ किये। सभापती महोदय, हम नए संसद जो 2019 में चुनकर आये, हम लोगों की शुरुवात पुराने संसद भवन से हुई. और हम सभी लोग अपने कर्तव्यों का अस्परनिय यादे लेकर नए उम्मग, नए उम्मीद और नए कर्तव्यों का संकल्प लेकर हम सभी लोग नए संसद भवन में आने का काम किये हैं. और यहां आते ही मान्य प्रधान मंत्री जी द्वारा नारी शक्ती वंदन अधिनियम को सदन के पटल पे रखा गया, जिसकी मांग दशकों से थी. और बहुजन समाज पार्टी ने कई बार, और मैंने स्वैम में इस महिला आरक्षन विदेय की मांग को कई बार सदन के पटल पे रखने का काम किया है, मैं और मेरी पार्टी बहुजन समाज पार्टी इस बिल का पूरे दिल से समर्थन करते हैं. सभापती महुदे, ये बाबा सहाब डॉक्टर भीमराओं अमबेटकर की देन है, और उनकी आधुनिक और प्रगतिशी सोच का नतीजा है, कि जब संविदान की रचना की जा रही थी, तब बाबा सहाब ने सर्व समाज की महिलाओं को, जिनको पढ़ने लिखने, दन संपत रखने का अधिकार नहीं था, उनको संविदान में सम्मान देने का काम किया, बाबा सहाब ने जहां हमको एक वोट का अधिकार दिया, वही माननेवर कांशी राम सहाब ने उस एक वोट की कीमत को दलित, सोशित, वंचित वर्गों को समझाने का काम किया, और उस समय यह ना हम जैसे वंची समाज की महिलाओं को लोकसभा और राज की विदान सभाओं में जाने का मौका मिला और अपने समाज का प्रतिनिद्व करने का मौका मिला यह भी लाने से देश की महिलाओं को नई उर्जा मिली है महिलाओं को सम्मानित और सुरक्षित खुद को महसूस करने का मौका मिला है आज जहां 21 सदी में हम चान पर उतरने का श्रे महिला वेज्ञानिकों को देते हैं वहीं सीमा सुरक्षा बल से लेकर लड़ाकू विमान उड़ाने तक और होम मेकर से लेकर किंग मेकर बनाने तक का श्रे महिला महिलाओं को जाता है यह विदयक महिलाओं को राजनितिक शेत्र में प्रवेज करने के लिए और उतकृष्टा हासिर करने के लिए आवशक प्रोटसाहन प्रदान करता है यह न केवल प्रेरित करता है बलकि रोडिवाधिता को चुनोती देता है नेतरुत्व कौशल विकसित करता है और साथ ही एक सहायक वातावरन तयार करके जहां महिलाई आगे बर सके इसकी योजना बनाता है अध्यक जी इस विदेहक का हम समर्थन करते हैं लेकिन बोजन समाज पाटी की कुछ मांगे है जिसको हम चाहते कि इस विद्यायक में सम्मिलित किया जाए मैं आपकी ध्यान में लाना चाहूंगी कि एन एफ एचेस पास के अनुसार भारत की जनसंख्या के प्रती कि एक हजार पुरुष पर एक हजार बीस महिला हैं इसलिए लोकसभा और राज की विदान सभाओं में 33 परषन की बजाए 50 परषन आरक्षन को दो दिया जाए और इस आरक्षन को राज की विदान परिशदों में भी लागू किया जाए महिला आरक्षन में SCST के साथ OBC वर्गों के आरक्षन को भी सुनिश्चित किया जाए ताकि जब तक समाज में आसमानता रहेगी तब तक आरक्षन को लागू करना अनिवार रहेगा और सामान सीट पर SCST OBC की महिलाओं को मौका नहीं मिल पाएगा और साथ में BSP की यह भी मांग है कि जातिगत जनगरना जो 2021 में होने वाली थी उसको जल से जल पूरा किया जाए ताकि SCST OBC के लोगों को आरक्षन मिल सके और साथ में जो परिसीमन होने वाला है परिसीमन और जातिगत जनगरना कराकर इस आरक्षन को जल से जल लागू किया जाए अध्यक जी यह महिला आरक्षन विदेयक सिर्फ और सिर्फ सरकार का चुनावी मुद्ध न बन जाए इसको ध्यान में रखा 22 के आम चुनाव में जल से जल लागू कराया जाए जी किसी भी देश की उन्नती और विकास के लिए महिलाओं को समुचित विकास होना सर्व पर ही है इनी सब बातों के साथ इस बिल का समर्थन करते हुए मैं अपनी बात खतम करती हूं बहुत बहुत धन्यवाद श्री कर तो किंग मेकर